Hello everyone, good evening, welcome back to our channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ मक्के की कचौड़ी। तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। आइए बनाते हैं मक्के के आटे की कचौड़ी। इसके लिए ये मैंने मक्के का आटा लिया है, ये मैंने एक कप लिया है। ये हल्के पीले रंग का होता है। इसके साथ साथ ये मैंने गेहूं का आटा लिया है, ये मैंने हाफ कप लिया हुआ है। इस कचौड़ी में डालने के लिए ये मैंने आलू लिया है, इसको मैंने बॉयल कर लिया है। बॉयल करके मैंने छील के रख लिया है। सबसे पहले मैं आलू को मैश करूंगी। इसके लिए मैंने मैशर लिया है, आप चाहें तो हाथों से भी आलू को फोड़ सकते हैं। तो इस तरीके से चारों आलू को मैश कर लेना है। ये देखिए, आलू को एक एक करके मैंने मैश कर लिया है। तो अब मैं क्या करती हूँ, हाथों से इसे इकट्ठा कर लेती हूँ। सबसे पहले मैंने ये एक बाउल ले लिया है। बाउल में मैं ये मक्के का आटा जो मैंने लिया है इसको इसमें डालूंगी। ये देखिए, ये है ना मक्के का आटा, ये मैंने एक कप लिया है, इसको मैंने बाउल में डाल दिया है। और ये गेहूं का आटा लिया है मैंने, इसे भी मैं इसमें डाल देती हूँ। ये मैंने हाफ कप लिया है। और ये जो मैंने आलू मैश करके रखा था इसको भी मैं इसमें डाल देती हूँ। देखिए, थोड़ा थोड़ा करके मैं सारा इसमें डाल देती हूँ। आलू डालने के बाद ये मैंने प्याज लिया है। प्याज मैंने एक प्याज लिया है, बड़ा प्याज, और इसको मैंने छील के छोटे छोटे पीसेज में कट कर लिया है। तो इसे भी मैं इसमें डाल देती हूँ। प्याज डालने के बाद ये हरी धनिया लिया है मैंने, इसे मैंने धुल के कट कर लिया है, तो इसको भी मैं इसमें डाल देती हूँ। हरी धनिया आप ज़्यादा यूज़ करें, इससे इसका टेस्ट अच्छे से आता है। प्याज और हरी धनिया के साथ साथ ये है मैंने दो हरी मिर्च लिया है, इसे भी मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है, इसे भी इसमें मिला लेते हैं। ये सारी चीज़ें डालने के बाद अब इसमें मैं नमक और कुछ मसाले ऐड करूँगी। तो नमक मैंने डाल दिया है, नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें। नमक के बाद ये मैंने हाफ स्पून लाल मिर्च पाउडर लिया है और हथेली पे वन स्पून अजवाइन लिया है। अजवाइन को मैं रगड़ कर फिर इसमें डालूंगी, जिससे इसका टेस्ट अच्छे से आएगा। तो इस तरीके से मैं रगड़ देती हूँ, उसके बाद फिर इसमें डाल देती हूँ। और ये मैंने हाफ स्पून हींग लिया हुआ है, ये भी मैंने इसमें डाल दिया। मैंने सारी चीज़ें इसमें डाल दी हैं। तो अब बारी है इसे मिक्स करने की। तो हाथों से मैं इसे मिक्स कर लेती हूँ। पहले सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेना है, फिर इसका डो बनाना है। ये देखिए, इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैंने ये गर्म पानी लिया हुआ है, इससे मैं इसे गूँथ लेती हूँ। थोड़ा थोड़ा पानी लेके इसका डो बना लेना है। ज़्यादा पानी इसमें नहीं लगेगा, इसलिए पानी थोड़ा ही थोड़ा डालें, वरना ये गीला हो जाएगा और फिर डो अच्छे से नहीं बन पाएगा। इस तरीके से हाथों से प्रेस करते हुए इसका सॉफ्ट डो बना लेना है। ये देखिए, इसका मैंने सॉफ्ट डो बना लिया है। तो अब मैंने ये बेलन लिया है, चौकी ली है और ये ऑयल लिया है। ऑयल में मैं थोड़ा थोड़ा इसे लगाकर इसे बेलूँगी। तो पहले थोड़ा सा पेड़ा काट लेते हैं। ये देखिए, इस तरीके से लोई बना लेते हैं। लोई बनाने के बाद इसे हाथों से प्रेस कर लेना है इस तरीके से। फिर इसमें थोड़ा सा ऑयल लगाकर इस तरीके से पूड़ी के शेप में कचौड़ी की बेल लेना है। तो इसे हल्के हाथों से प्रेस करके बेलना है, नहीं तो ये चिपक जाएगा और फिर सही से बन नहीं पाएगा। तो इस तरीके से ये देखिए मैंने बना लिया। ये न ज़्यादा मोटा बनाए, न ज़्यादा पतला बनाए। देखिए इस तरीके से बनाना है। तो इसी तरीके से मैं पाँच छः बना लेती हूँ। उसके बाद मैं इसे डीप फ्राई करूँगी। ये देखिए ये इतना मोटा होना चाहिए। डो बनाने के बाद इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे रख देना है, जिससे ये सॉफ्ट और मुलायम और चिकना हो जाएगा। तो इस तरीके से हथेली पे तेल लगा के मैं और पूड़ियाँ बेल लेती हूँ। ये देखिए मैंने कुछ कचौड़ियाँ बेल ली हैं। तो अब चलते हैं इसे डीप फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए गैस पे मैंने तेल कढ़ाई में गर्म होने के लिए रख दिया था, ये गर्म हो गया है। तो अब गैस के फ्लेम को मीडियम कर देते हैं और इसमें एक एक पूड़ियाँ डालकर, यानी कि कचौड़ियाँ डालकर इसे डीप फ्राई कर लेते हैं। कचौड़ियों को इस तरीके से पलटे से सहलाते रहना है, जिससे कि ये अच्छे से कुक हो जाए। वैसे भी ये फूलेंगी नहीं, क्योंकि इसमें प्याज और धनिए, हरी धनिया और उसकी डंडी पड़ी हुई है, इसलिए ये फूलेंगी नहीं। तो इसे ऐसे ही पलटे से सहलाते हुए इसे सेक लेना है, डीप फ्राई कर लेना है। आप तीन से चार कचौड़ियाँ एक साथ तल सकते हैं। ये देखिए बारी बारी करके मैं तीन चार एक साथ डाल देती हूँ। ये देखिए तीसरी कचौड़ी भी मैंने डाल दी है इसमें। तो ये पहली हो गई है, तो इसको मैं निकाल लेती हूँ। देखिए चौथी भी मैंने डाल दी, तो पहली निकाल लेती हूँ, ये हो गई है। इसी तरीके से दूसरी भी होने वाली है, दूसरी भी मैं थोड़ी देर में निकाल लूँगी। तो इसी तरीके से एक एक करके सारी कचौड़ियों को डीप फ्राई कर लेना है। तो कचौड़ियाँ बनाने के बाद अब चलते हैं सर्विंग की प्रोसेस में। सर्व करने के लिए ये मैंने एक प्लेट ली है। प्लेट में मैंने एक बाउल में दही रखा हुआ है। दही में मैंने चाट मसाला, लाल मिर्च पाउडर और जीरा पाउडर डाल दिया है। इसके साथ मैं कचौड़ियाँ सर्व कर देती हूँ। ये दही के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं और अगर आप चाहें तो अचार के साथ भी इसे खा सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो चटनी भी बना सकते हैं, सॉस के साथ भी खा सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो वैसे आप खा सकते हैं। तो थैंक यू फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी, ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.
बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में नेक्स्ट रेसिपी के साथ।